ओके, तो अपन ने कल जो चीज देखी प्राइस डिस्क्रिमिनेशन में, उसी को कंटिन्यू कर रहे हैं अपन यहाँ पे। मार्जिनल रेवेन्यू जो है ए मार्केट ए में कम है क्योंकि इलास्टिसिटी कम थी। मार्जिनल रेवेन्यू मार्केट बी में ज्यादा है क्योंकि इलास्टिसिटी ज्यादा है। तो आप सबने बोला था कि ए मार्केट से, मार्केट ए से गुड्स उठाओ, माल उठाओ और मार्केट बी में जाके बेचो। बहुत बढ़िया, इसमें कुछ भी गलत नहीं है। लेकिन होगा क्या इससे, क्योंकि मार्केट ए में डिमांड थोड़ी इलास्टिक है लेकिन कम इलास्टिक है, तो इससे होगा क्या, डिमांड तो कांस्टेंट रहने वाली है, आपने सप्लाई कम कर दिया, इसकी वजह से प्राइसेस जो है वो शूट अप होंगे, प्राइसेस यहाँ पे शूट अप होंगे। और मार्केट बी में क्योंकि आप सप्लाई बढ़ा रहे हो तो इसकी वजह से प्राइसेस जो है वो डिक्लाइन होंगे। अभी प्राइसेस से डायरेक्ट कनेक्शन होता है मार्जिनल रेवेन्यू का। अगर प्राइसेस इंक्रीज हो रहे हैं तो ऑफकोर्स मार्जिनल रेवेन्यू भी इंक्रीज होगा, और प्राइसेस डिक्रीज हो रहे हैं तो मार्जिनल रेवेन्यू भी डिक्रीज होगा। बहुत बढ़िया। अभी इसके बाद ट्रांसफर करते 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 एक पॉइंट ऐसा आएगा जब दोनों मार्केट्स में, दोनों मार्केट्स में मार्जिनल रेवेन्यू जो है वो इक्वल हो जाएगा। सपोज करो मार्केट ए में भी मार्जिनल रेवेन्यू है 22 और मार्केट बी में भी मार्जिनल रेवेन्यू है 22। दिमाग लगाओ और मुझे सोच के बताओ, क्या आप जब दोनों में मार्जिनल रेवेन्यू इक्वल है, क्या आप अब भी, क्या आप अब भी मार्केट ए से मार्केट बी में गुड्स ट्रांसफर करोगे? बताओ मुझे, सोच के बताओ। जब दा-, दोनों जगह पे सेम प्राइस मिल रहा है, क्यों, तो क्या आप तब भी प्रो-, प्रोडक्ट्स ट्रांसफर करोगे ए से बी? बिल्कुल नहीं, लॉजिकली नहीं है प्रोडक्ट ट्रांसफर करना। यहाँ पे भी सेम प्राइस मिल रहा है, यहाँ पे भी सेम पैसे जेब में जा रहे हैं, तो ट्रांसफर मत करो, सिंपल सी बात है। तो अपने को क्या पता चला, अपने को ये पता चला कि बेसिकली मार्जिनल रेवेन्यू जो है अगर दोनों मार्केट्स में, दोनों सब मार्केट्स में जब तक इक्वल नहीं होता, क्या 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 मार्जिनल रेवेन्यू जब तक दोनों सब मार्केट्स में, मार्केट ए और मार्केट बी में जब तक इक्वल नहीं होता, तब तक अपना इक्विलिब्रियम दोनों मार्केट्स में नहीं बैठता, तब तक अपने को मैक्सिमम प्रॉफिट नहीं मिलता। तो तब तक ट्रांसफर करते रहो जब तक दोनों के मार्जिनल रेवेन्यू इक्वल नहीं होते। जैसे ही मार्जिनल रेवेन्यू इक्वल, वैसे ही ट्रांसफर करना बंद, स्टॉप कर दो, ठीक है।
तो यही जो कहानी है ये यहाँ पे लिखी गई है। लेकिन और एक चीज है, क्या मैं अनलिमिटेड सप्लाई कर सकता हूँ? मार्केट ए से सारा कुछ उठा के मैं मार्केट बी में लेके आ जाता हूँ, क्या मैं ऐसा कर सकता हूँ? Is, is there a limit और is there a no limit? मतलब क्या है, आपको क्या लगता है, लिमिट है या लिमिट नहीं है? बिल्कुल लिमिट है। मार्केट ए से जब आप मार्केट बी में ट्रांसफर कर रहे हो तो ये जो लिमिट है वो यही लिमिट है कि जब दोनों का, इसका मार्जिनल रेवेन्यू इंक्रीज हो रहा है, इसका मार्जिनल रेवेन्यू डिक्रीज हो रहा है, जैसे जैसे सप्लाई यहाँ पे कम हो रहा है, यहाँ पे ज्यादा हो रहा है, तो बेसिकली इसका मार्जिनल रेवेन्यू इंक्रीज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। जब दोनों मार्केट्स इक्वल हो जाएँगे तब आपकी लिमिट रीच हो जाएगी। अब आपको बेनिफिशियल नहीं है, अब आपको बेनिफिशियल नहीं है कि आप मार्केट ए से मार्केट बी में ट्रांसफर करो। तो जो भी अभी मैंने प्रवचन दिया है, इतना सुंदर प्रवचन दिया है, वही यहाँ पे इंग्लिश में लिखा हुआ है, तो अपन ये पढ़ते हैं। The marginal revenue in the market in which elasticity is high is greater. मतलब जि-, जहां जिस मार्केट में इलास्टिसिटी ज्यादा होगी उस मार्केट में बेसिकली आपको ज्यादा मार्जिनल रेवेन्यू देखने मिलेगा as compare to the market where elasticity is low. बहुत अच्छा, यही चीज लिखी थी वहां पे। सेकेंड चीज क्या लिखी है, अब आप क्या करोगे, प्रॉफिटेबल क्या होगा आपके लिए, ट्रांसफर करो some amount of product from market A to market B, जहां कम इलास्टिसिटी वाले मार्केट से, क्या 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 ध्यान से सुनना, कम इलास्टिसिटी वाले मार्केट से हाई इलास्टिसिटी वाले मार्केट तक प्रोडक्ट्स ट्रांसफर करो ताकि आपको ज्यादा प्रॉफिट हो। बहुत बढ़िया। इससे क्या होगा, इससे होगा ये कि दोनों प्राइस, दोनों मार्केट्स के प्राइसेस में डिफरेंस आना शुरू हो जाएगा। The price in the market A will rise, क्योंकि वहां पे आपने सप्लाई कम कर दिया है, सप्लाई कम कर दिया तो प्राइस इंक्रीज होगा, और मार्केट बी में आप सप्लाई बढ़ा रहे हो तो प्राइस वहां पे गिर जाएगा। एक लिमिट आती है इसके बाद, a limit is reach when, uh, a limit is reach in which outputs cannot be transferred from A to B. तो कब ट्रांसफर नहीं करना है आपको, जब मार्जिनल रेवेन्यू इक्वल हो जाए तब स्टॉप कर दो, वहां पे आपको मैक्सिमम प्रॉफिट मिल गया है। It is no longer profitable to shift output from market A to market B, वहीं पे रुक जाओ बस। यही थी कहानी प्राइस डिस्क्रिमिनेशन की। ये सब तो सीखा अपन ने, लेकिन इकोनॉमिक्स में मैंने आपको बताया है, अपन ने न्यूमेरिकल देखा, अपन ने थ्योरी पढ़ा, कुछ तो मिसिंग है ना रे, लग नहीं रहा तुमको कुछ तो मिसिंग है अभी भी। प्राइस डिस्क्रिमिनेशन में न्यूमेरिकल देखा, थ्योरी पढ़ा, कुछ तो मिसिंग है। कौन सा एलिमेंट मिसिंग है? बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब, graphs नहीं पढ़े अपन ने अभी तक, graphs को स्टडी नहीं किया है। तो अभी अपन आज वही करने वाले हैं, graphs को स्टडी करेंगे। इक्विलिब्रियम अंडर Price Discrimination, यहाँ पे अपन graphs को स्टडी करेंगे। मैंने आपको कल एक हल्का सा झलक दिया था, बताया था मैंने कि दोनों आपके पास दो graphs नहीं, एक ग्राफ नहीं, आपके पास तीन तीन graphs हैं। तीन graphs को आपको एक साथ एनालाइज करना है, ठीक है? तीन graphs को एक साथ एनालाइज करना है, लेकिन डरने की कोई जरूरत नहीं है। अभी धीरे धीरे करके समझते हैं, <clears throat> धीरे धीरे करके समझते हैं। ओके, मुझे सिर्फ कमेंट्स में आंसर दो यहाँ पे, यस और नो। मैंने, मैंने सिंप्लिसिटी के लिए दो सब मार्केट्स रखे हुए हैं, मार्केट ए और मार्केट बी, दो सब मार्केट्स रखे हुए हैं, ठीक है। मार्केट ए में डिमांड है यहाँ पे, ठीक है, कुछ सपोज करो डिमांड है यहाँ पे टेन, टेन यूनिट्स की। मार्केट बी में डिमांड है सपोज करो फिफ्टीन यूनिट्स की। ओके ओके, बहुत अच्छा। क्या ये लिखना सही है कि टोटल मार्केट की डिमांड जो है वो है ट्वेंटी फाइव यूनिट्स? क्या ये सही है या ये गलत है? टोटल मार्केट की डिमांड दोनों मार्केट्स को ऐड करके अपन लिखते हैं, क्या ये सही है या गलत है? What do you think? बिल्कुल सही है, ये बिल्कुल सही है, <clears throat> बिल्कुल सही है, क्योंकि आपने मार्केट ए को ऐड किया मार्केट बी के साथ तो आपको टोटल मार्केट की डिमांड जो है वो मिल गई। दोनों मार्केट्स को मिला के कितनी डिमांड आती है वो आपको मिल गया। बहुत अच्छा, ये आपने किया न्यूमेरिकली, मतलब जब आपको नंबर्स दिए जा रहे हैं तब आप अच्छे से कर रहे हैं। एसी का बटन दबाया, कैल्सी पे दस और पंद्रह टाइप किया, आ गया। शकुंतला देवी थोड़ी हो तुम, तो लगिस तुमको पता चल जाएगा, है कि नहीं? बच्चे वन प्लस वन करने के लिए भी कैल्सी का इस्तेमाल करते हैं। बताओ मुझे, इतने एडिक्ट हो चुके हैं बच्चे कैल्सी, उगज बैठ के एसी का बटन, बटन दबाते रहते, एसी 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 एसी, ऐसे एसी का बटन दबाते रहते, कुछ भी मतलब कुछ भी, इतना इतना। <laughs> तो ये किया अपन ने नंबर्स के साथ, लेकिन अपन ने अभी तक ग्राफिकली ऐड नहीं किया। सपोज करो, सपोज करो तुमको मार्केट ए का डिमांड कर्व दिया गया है कुछ इस तरह से, ठीक है, मार्केट ए का डिमांड कर्व दिया गया कुछ इस तरह से, ध्यान दो ध्यान दो ध्यान दो, और मार्केट बी का डिमांड कर्व दिया गया है कुछ इस तरह से। अभी graphs को कैसे ऐड करोगे, graphs को कैसे ऐड करोगे भैया, graphs को कैसे ऐड करोगे? कभी किया है जिंदगी में graphs को ऐड किया है कभी?
बहुत बढ़िया। सिर्फ़ एक एक ही बच्चे ने किया है, दो बच्चों ने किया अच्छा बहुत बढ़िया। चलो फिर आज समझते हैं तुम्हारी नॉलेज का टेस्ट लेते हैं कि graphs को कैसे ऐड किया जाता है, ठीक है? जितना मैं दिखाऊँगा सिर्फ़ उतना ही देखना है, बाकी का कोई भी चीज़ अगर तुम्हारा ध्यान भटका तो तुम गुम हो जाओगे। सिंपल सी बात है, फिर तुमको वापस से रिकॉर्डिंग पूरा देखना पड़ेगा। पीछे पीछे टेन सेकेंड्स ट्वेंटी सेकेंड्स पीछे पीछे जाओगे, फिर रिकॉर्डिंग देखोगे तो बिल्कुल ध्यान मत भटकाना। सारी सारी की सारी नज़रें सिर्फ़ जितना मैं दिखा रहा हूँ उतने पे ही होनी चाहिए। यहाँ पे है मार्केट ए अपने पास, जिसका डिमांड जो है, डिमांड कर्व जो है वो कुछ इस तरह से है। यहाँ पे आप लाइन ये देख सकते हैं, यहाँ पे ये है इसका डिमांड कर्व, डिमांड ए, इसको अपने नाम दिया डी ए। और यहाँ पे है अपने पास मार्केट बी, जिसका डिमांड कर्व कुछ इस तरह से है, जिसको अपन ने नाम दिया है डी बी। ओके, इलास्टिसिटी पढ़ाते वक्त मैंने एक और चीज पढ़ाई थी graphs के मामले में स्पेशली, कि जितना ज्यादा, सुनो ध्यान से जो बच्चे नहीं थे, जितना ज्यादा ग्राफ जो है मेरा, डिमांड कर्व जो है मेरा, वो वर्टिकल बनने की कोशिश करता है, उतना ही इन इलास्टिक बनता जाता है, उतना ही इन इलास्टिक बनता जाता है। और जितना डिमांड कर्व फ्लैट होने की कोशिश करता है, जितना डिमांड कर्व फ्लैट होने की कोशिश करता है, हॉरिजॉन्टल होने की कोशिश करता है, उतना ही वो इलास्टिक बनता जाता है। क्या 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 क्या, वापस एक बार, जितना ज्यादा वर्टिकल होने की कोशिश कर रहा है उतना ज्यादा इन इलास्टिक, जितना ज्यादा हॉरिजॉन्टल होने की कोशिश करेगा उतना ज्यादा इलास्टिक बनता जाएगा। ठीक है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे भी देख सकते हैं इलास्टिसिटी कौन से मार्केट की ज्यादा थी रे, ए की या बी की? वही वाला न्यूमेरिकल एग्जांपल वही वाला कंटिन्यूड है यहाँ पे। किसकी ज्यादा थी इलास्टिसिटी, बताओ बताओ बताओ, ए की ज्यादा थी या बी की ज्यादा थी? बिल्कुल सही जवाब, आपको याद है, याददाश्त अच्छी है आपकी, क्या बात है। यहाँ पे इलास्टिसिटी थी आपकी पांच और यहाँ पे इलास्टिसिटी थी टू। तो आप देख सकते हैं जो ज्यादा इलास्टिक डिमांड कर्व है उसका बेसिकली वो फ्लैट बनने की कोशिश कर रहा है, पूरी तरह से हॉरिजॉन्टल बन जाएगा तो वो परफेक्टली इलास्टिक बन जाएगा, इन्फिनिटी आएगा फिर यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे इन्फिनिटी नहीं है तो ये हॉरिजॉन्टल बनने की कोशिश कर रहा है और ये थोड़ा बीच में है, वर्टिकल बनने की कोशिश कर रहा है जिसकी इलास्टिसिटी कम है। So this is true in case of graphs also. बहुत बढ़िया, लेकिन मुद्दा ये नहीं है, मुद्दा ये है कि आपको टोटल डिमांड निकालना है, एग्रीगेट डिमांड निकालना है। यहाँ पे ये आपको डिमांड कर्व दिया गया है ए का, यहाँ पे दिया गया है ये बी का। अभी इन दोनों को ऐड कैसे करें, ग्राफिकली ऐड कैसे करें, बहुत सारे बच्चों ने नहीं किया होता है, तो चलो ऐड करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल मार्केट का ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला पोर्शन, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है टोटल डिमांड कर्व। लेकिन ये बना बनाया है, इसको किया कैसे, ड्रॉ कैसे किया? ओके, बहुत अच्छा, देखो ध्यान से कैसे ड्रॉ करते हैं। सबसे पहले वाई एक्सिस से शुरू करने का, वाई एक्सिस पे जो सबसे ऊपर है, इन दोनों graphs में से जो सबसे ऊपर है, तो उस वहाँ से एक सीधी लाइन ड्रॉ करो और वहाँ से अपना पॉइंट शुरू करो टोटल वाला। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मार्केट ए का जो डिमांड कर्व है वो ऊपर से शुरू होता है, ज्यादा ऊपर से शुरू होता है। मैं एक बार ड्राइंग क्लियर कर देता हूँ सारी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मार्केट ए का जो डिमांड कर्व है वो ज्यादा ऊपर से शुरू होता है, तो अपन ने यहाँ से पॉइंट शुरू कर दिया। अभी जब तक मार्केट बी का डिमांड कर्व नहीं आता तब तक पूरा ए का ही डिमांड कर्व कॉपी पेस्ट किया जाएगा, क्योंकि यहाँ पे तो कुछ है ही नहीं ना, तो पूरा सिर्फ ए का डिमांड कर्व कॉपी पेस्ट किया जाएगा। देखो सेम शेप है ये वाला, ये शेडेड पोर्शन और ये बीच में गैप और ये ए एम आर वगैरह वगैरह। अगर तुम्हारी नजरें हटी तो बेटा दुर्घटना घटी। तो जितना मैं दिखा रहा हूँ बाकी सब देखो ही मत, शेडेड पोर्शन वगैरह वगैरह कुछ दिख ही नहीं रहा तुमको। जितना मैं दिखा रहा हूँ ना उतना ही देखो बस। अपन सब चीजें बात करेंगे, सबके बारे में बात करेंगे। <clears throat> ठीक है, तो यहाँ पे जो हायर है वो तुमने ले लिया, स्टार्ट कर लिया। फिर जब तक दूसरा कर्व शुरू नहीं होता तब तक तुमने फर्स्ट वाले कर्व को एज इट इज कॉपी किया। यहाँ पे आप देख सकते हैं जब तक फर्स्ट वाला शुरू नहीं हुआ तब तक तुमने एज इट इज यहाँ पे कॉपी किया हुआ है। इतना जो पोर्शन है ये वाला, ये पोर्शन पूरा का पूरा यहाँ पे जितना ये सेम पोर्शन यहाँ पे आया है। उसके बाद से कहानी शुरू होती है। अभी अपने पास दोनों डिमांड कर्व्स है, ये भी और ये भी। अभी क्या होने वाला है बेसिकली आपका, इन दोनों में से <clears throat> आपको एवरेज निकालना है। बेसिकली एवरेज तो ग्राफ से नहीं निकाल सकते, तो आप क्या करते हो, आप सिंपल सा एक फॉर्मूला यूज करते हो, जो ज्यादा वाइड है उसका डिमांड कर्व लो। एवरेजेस नहीं निकाल सकते अपन, तो इसलिए क्योंकि अपने को एग्रीगेट करना है, यहाँ पे एग्रीगेट है, एवरेज नहीं है। तो आप क्या करोगे, इस, इसमें से, इसमें से मार्केट ए में से और मार्केट बी में से कौन सा वाला वाइड है, तुमको कौन सा वाइड दिख रहा है, बी या ए? अभी कौन सा वाइड दिख रहा है बताओ मुझे।
बिल्कुल सही जवाब, बी वाला ज्यादा वाइड है, तो इसके नीचे से जो भी शुरू हुआ वो सेम वाइड वाला कॉपी कर लो यहाँ तक। तो यहाँ पे आप पोर्शन देख सकते हैं, ये वाला और ये वाला पोर्शन बेसिकली आइडेंटिकल आता है, ठीक है। <clears throat> तो ऐसे एग्रीगेट डिमांड कर्व ड्रॉ किया जाता है। सबसे पहले क्या करना है, और एक बार रिपीट करता हूँ, सबसे पहले वाई एक्सिस से स्टार्ट करना है। जो सबसे ऊपर है इन दोनों graphs में से जो सबसे ऊपर है टोटल मार्केट डिमांड कर्व वहीं से शुरू होगा। फिर उसके बाद जब तक दूसरा शुरू नहीं होता तब तक पहले वाला पूरा एज इट इज कॉपी करने का। ये जो पोर्शन है यहाँ पे, ये सेम यहाँ पे कॉपी हुआ है। उसके बाद से इन दोनों graphs में जो ज्यादा वाइड है उस ग्राफ को लेने का, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो लेंथ है यहाँ पे उतना ही यहाँ पे इसका लेंथ आया हुआ है। सिंपल सी बात है, अपन ने वाइड वाला कंसेप्ट फॉलो किया है, यहाँ से लेके यहाँ तक सेम यहाँ पे कर्व आया है, ठीक है। ये थी कहानी एग्रीगेट डिमांड कर्व की। टोटल मार्केट डिमांड कर्व तुमने निकाल लिया, बहुत बढ़िया। अब क्या, बहुत बढ़िया, इक्विलिब्रियम तो आएगा नहीं, बहुत अच्छा। अभी वैसे ही मार्केट ए और मार्केट बी में मार्जिनल रेवेन्यूज अलग-अलग है, मार्जिनल रेवेन्यूज अलग-अलग है। मार्केट ए का जो मार्जिनल रेवेन्यू था वो था 15, जहां तक मेरे को याद आ रहा है, और मार्केट बी का जो मार्जिनल रेवेन्यू था वो था 24। लेकिन अपने को इक्विलिब्रियम निकालते वक्त बेसिकली जैसे अपन ने डिमांड को ऐड किया है वैसे ही अपने को मार्जिनल रेवेन्यूज को भी ऐड करना पड़ेगा। बहुत अच्छा, तो कैसे ऐड करते हैं? अगेन सेम प्रिंसिपल, यहां से शुरू होता है ये सेम। देखो ये जो डॉटेड लाइन है ना यहाँ पे, अभी यहाँ पे नजर होनी चाहिए तुम्हारी, बाकी कुछ नहीं दिख रहा है तुमको। ये सिर्फ डॉटेड लाइन जो है यहाँ पे ये दिखनी चाहिए, मार्जिनल रेवेन्यू ए का और मार्जिनल रेवेन्यू बी का, ये डॉटेड लाइंस देखो। सबसे पहले शुरू करते वक्त आपको शुरू करना है वाई एक्सिस से जो सबसे ऊपर है, तो यहाँ पे आ गया वाई एक्सिस पे तुमने मार्किंग कर दी। अभी ये जो ए एम आर है ना, ये है तुम्हारा एग्रीगेट मार्जिनल रेवेन्यू। जैसे यहाँ पे एग्रीगेट डिमांड कर्व था, वैसे ही यहाँ पे एग्रीगेट मार्जिनल रेवेन्यू है। सिर्फ इतना ही दिखना चाहिए, इतना ही दिखना चाहिए। तो तुम क्या करोगे, ये यहाँ से शुरू हुआ यहाँ तक, जब तक ये शुरू नहीं होता यहाँ से तब तक पूरा कॉपी पेस्ट करो जैसे मैंने बताया। तो सेम स्ट्रक्चर यहाँ पे जितना डिफरेंस है ना यहाँ पे सेम यहाँ पे उतना ही डिफरेंस आया है। बहुत बढ़िया। फिर जैसे ही मार्केट बी का, मार्केट बी का आप देखते हो मार्जिनल रेवेन्यू कर्व शुरू होता है। मार्जिनल रेवेन्यू कर्व अगेन कौन सा वाला वाइड है, मार्केट ए का वाइड है या मार्केट बी का वाइड है? अगेन कौन सा वाला वाइड है मार्जिनल रेवेन्यू, बताओ बताओ बताओ।
कौन सा वाला वाइड? बिल्कुल सही जवाब, मार्केट बी का ज्यादा वाइड है। तो अभी आपको क्या लेना है, वाइड वाला। तो यहाँ से आप शुरू करते हो और ये कहानी देखो यहाँ से शुरू होती है। यहाँ पे जैसे टोटल एग्रीगेट मार्जिनल रेवेन्यू जब मैं निकाल रहा हूँ तो यहाँ से जो वाइड वाला है उसका पॉइंट यहाँ पे मार्क किया जाता है और यहाँ से मैं स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दूंगा। बेसिकली इसमें और इसमें जितना डिफरेंस आएगा वाइड में और इसमें जितना डिफरेंस आएगा एग्जैक्ट सेम होता है बेसिकली लेंथ यहाँ पे और यहाँ पे, ठीक है। तो और एक बार शुरू से शुरू वाई एक्सिस से शुरू करना है, जहां तक दूसरा नहीं आता तब तक पूरा फर्स्ट वाला ही फॉलो करो। जैसे ही दूसरा आया दोनों में से जो वाइड होगा उसको फॉलो करो और लाइन ड्रॉ कर दो सेम, बस इतना सिंपल है, ठीक है। ये है vertical summation of graphs, vertically summation किया जाता है इन दोनों का, ठीक है। यहां तक थी बात बहुत अच्छी समझ में आ गई। एग्रीगेट डिमांड कर्व निकल गया, एग्रीगेट मार्जिनल रेवेन्यू निकल गया, बहुत बढ़िया। लेकिन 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 इक्विलिब्रियम तो अभी तक नहीं निकला है। इक्विलिब्रियम <clears throat> इक्विलिब्रियम नहीं निकला है। लास्ट पार्ट कौन सा लास्ट पार्ट, कौन सा लास्ट पार्ट नहीं समझा तुम्हें? ये मार्जिनल रेवेन्यू वाला देखो एक बार फिर से देखते हैं। <clears throat> मैंने क्या बोला, मार्जिनल रेवेन्यू शुरू करते वक्त यहाँ से शुरू करना है, तो टोटल एग्रीगेट मार्जिनल रेवेन्यू में जब तक दूसरा वाला नहीं आता सेम यहाँ पे ड्रॉ करो। उसके बाद जैसे ही दूसरा वाला आ गया तुम दोनों में से वाइड जो है उसको फॉलो करो। इन दोनों में से वाइड कौन सा है, मार्केट बी का। तो मार्केट बी का कर्व उठाओ और यहाँ पे प्लेस कर दो, सिंपल। मार्केट बी का कर्व उठाया तुमने और प्लेस कर दिया। बेसिकली आप देख सकते हैं इसका लाइन और इसका लाइन में पूरा अच्छे से पैरेलल नहीं आ रहा है, एग्जैक्टली पैरेलल नहीं आ रहा है, क्योंकि ड्रॉ कैसे करते हैं पता है क्या, यहाँ पे आपका यहाँ तक पॉइंट आ गया ना, उसके बाद ये जो वाइड वाला है इसका पॉइंट यहाँ पे लिया जाता है, यहाँ पे ये पॉइंट मार्क कर दिया और यहाँ से यहाँ तक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ की जाती है। तो इस वजह से बेसिकली आपको ये और ये लाइन एग्जैक्ट सेम नहीं दिखते हैं, लेकिन अपन कंसेप्ट वही फॉलो करते हैं। जो वाइड वाला है उसका पॉइंट लो, स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करो, सेम वही आपका डिमांड में देखने को मिला है। इन दोनों में से जो वाइड है उसका पॉइंट यहाँ पे अपन ने मार्क कर दिया, यहाँ पे एग्रीगेट में मार्क कर दिया उसका पॉइंट, और यहाँ से यहाँ तक एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दी। इसलिए एग्जैक्टली सेम यहाँ से लेके यहाँ तक लाइन नहीं आएगी आपकी, एग्जैक्ट सेम नहीं आएगी, लेकिन कंसेप्ट वही आपको फॉलो करना है। समजलं का पोरांनो? ओ पोरांनो, आतापर्यंत कळालं का?
अभी तक समझा है सबको? सब मेरे साथ है? कोई शेडेड पोर्शन में गुम तो नहीं गया? कोई शेडेड पोर्शन में गुम तो नहीं गया? नहीं घुमाना? वेरी गुड, ओके। क्योंकि अभी तो ये कहानी शुरू हुई है बेसिकली, अभी तो अपने को बहुत आगे जाना है, अभी तो अपन ने सिर्फ दो चीज देखी है। ओके, बहुत अच्छा। एक क्वेश्चन पूछता हूँ तुमसे, कॉमन सेंस का क्वेश्चन। चलो मान लिया दोनों मार्केट्स में मार्जिनल रेवेन्यू अलग-अलग है। मार्केट ए में मार्जिनल रेवेन्यू है 15, मार्केट बी में मार्जिनल रेवेन्यू है 24, जो कि होता है इलास्टिसिटी की वजह से, ठीक है। ओके, वेल डन, कॉन्ग्रेचुलेशंस। लेकिन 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 क्या दोनों मार्केट में मार्जिनल कॉस्ट भी अलग-अलग होगा? क्या दोनों मार्केट में मार्जिनल कॉस्ट भी अलग-अलग होगा? अलग-अलग होगा क्या? बताओ, सोच के बताओ, सोच के बताओ। बिल्कुल सही जवाब है, मैक्सिमम बच्चों का बिल्कुल सही जवाब है। दोनों मार्केट्स में अगर ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट को एक्सक्लूड किया जाए, बेसिकली ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट को एक्सक्लूड किया जाए, तो दोनों मार्केट में आपका मार्जिनल कॉस्ट इक्वल होगा। अरे प्रोडक्ट बनाने को थोड़ी अलग-अलग मार्केट में अलग-अलग खर्चा आता, खर्चा तो उतना ही आता, भले ही तुम मार्केट ए में बनाओ या मार्केट बी में बनाओ, कहीं पे भी रह के बनाओ, खर्चा तो उतना ही आने वाला है। तुम सिर्फ रेवेन्यूज डिवाइड कर रहे हो, मार्जिनल कॉस्ट डिवाइड नहीं होगी। तो इसलिए अपन क्या करते हैं, टोटल मार्केट में ही अपन मार्जिनल कॉस्ट कर्व को इंक्लूड करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अपन ने एग्रीगेट मार्जिनल रेवेन्यू मिल गया, अभी अपन ने मार्जिनल कॉस्ट को यहाँ पे ड्रॉ कर दिया। टोटल मार्केट की जो अपनी मार्जिनल कॉस्ट आ रही थी वो अपन ने ऐड कर दिया। और बिल्कुल सही सोचा आपने, इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश करने के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, हाथ पे टैटू क्या निकाला है रे तुमने, कौन सी कंडीशन है हाथ पे टैटू निकाली हुई? बिल्कुल सही जवाब, M R is equal to M C. तो अपनी आंखों का इस्तेमाल करो और मुझे बताओ इस ग्राफ में, सिर्फ इस ग्राफ में एम सी और एम आर कहाँ पे, कौन से पॉइंट पे इक्वल आते हैं, कौन से पॉइंट पे इक्वल आते हैं? बिल्कुल सही जवाब, पॉइंट ई पे आप देख सकते हैं बेसिकली एमसी और एमआर इक्वल आते हैं। तो आपको टोटल मार्केट में इक्विलिब्रियम मिल गया। कॉन्ग्रेचुलेशंस, टोटल मार्केट में इक्विलिब्रियम मिल गया। बहुत अच्छा, मिठाइयां बंटवा दो। लेकिन रुको रुको रुको, मार्केट ए और मार्केट बी का क्या? उधर इक्विलिब्रियम चाहिए अपने को। अच्छा मेरे को बताओ चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम क्या है? बताओ बताओ। क्या नाम है चैप्टर का? दो चीज़ें अपन डिटरमाइन करते हैं पूरे चैप्टर में। क्या नाम है चैप्टर का? यहाँ पे मत देख। यहाँ पे जो लिखा हुआ है उसको मत देख, तू बता। क्या नाम है चैप्टर का? प्राइस आउटपुट डिटर्मिनेशन बिल्कुल बढ़िया, बिल्कुल सही बात। मतलब दो मिनट आपको सोचने में लग गए कि बेटा अपन चैप्टर पढ़ कौन सा रहे। क्या बात है बच्चों, तालियाँ बजती रहनी चाहिए और कुछ बच्चों ने तो आंसर ही नहीं दिया है। मतलब कितना अवेयरनेस है तुम में। <laughs> कौन सा चैप्टर पढ़ रहे हो उसका नाम भी नहीं आता तुमको। <laughs> अरे भाई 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 जोक ऑफ़ द डे ये तो। <laughs> आता है आता है, बहुत बढ़िया। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। Price output determination price output determination ये है चैप्टर का नाम। इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश कर दिया, बहुत अच्छा। लेकिन क्या आपको प्राइस और आउटपुट का पता चला इंडिविजुअल मार्केट्स में? नहीं चला। अपन ने ऊपर अभी अभी क्या देखा था कि आपको सब मार्केट्स में, सब मार्केट्स में मार्केट ए और मार्केट बी जो सब मार्केट है अपने पास, इसमें इक्विलिब्रियम कब होगा? जब दोनों के, जब दोनों के मार्जिनल रेवेन्यूज सेम होंगे। जब दोनों मार्केट्स में मार्जिनल रेवेन्यू इक्वल होंगे, तब आपको दोनों मार्केट्स में इक्विलिब्रियम मिलता है। तो मार्जिनल रेवेन्यू दोनों सब मार्केट्स में इक्वल होने चाहिए। बहुत बढ़िया, गुड। लेकिन कैसे? अपन ने मार्जिनल कोई भी पॉइंट ले ले क्या? मार्जिनल रेवेन्यूज दिख रहे हैं, यहाँ पे भी मार्जिनल रेवेन्यू का ग्राफ है, कर्व है, यहाँ पे भी मार्जिनल रेवेन्यू का कर्व है। करे क्या रैंडमली, अंधाधुंधी एकदम अक्कड़ बक्कड़ बम्बे भो अस्सी नब्बे पूरे सौ, कोई भी पॉइंट ले ले क्या? नहीं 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 नहीं, इकोनॉमिक्स में ऐसा नहीं होता। तो आपको क्या करना है, आपको मैक्सिमम प्रॉफिट चाहिए ना, तो आपने इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश कर लिया है यहाँ पे। अभी इसी से डॉटेड लाइन निकालो और सीधे दोनों मार्केट्स में घुसा दो। बहुत सिंपल। मार्जिनल रेवेन्यू ए और मार्जिनल रेवेन्यू बी, इन दोनों से वो लाइन इंटरसेक्ट होती है E1 पे और E2 पे। बहुत बढ़िया। graphs देखो और मुझे बताओ क्या E1 और E2 ये इक्वल है, यस और नो। एक्स एक्सिस मत देखो, वाई एक्सिस देखो, क्या E1 और E2 equal है?
बिल्कुल सही जवाब। मतलब आपको मतलब आपको इक्विलिब्रियम मिल गया है। मार्केट ए में और मार्केट बी में इक्विलिब्रियम मिल गया है। बहुत बढ़िया। अभी आपको प्राइस और आउटपुट को डिटरमाइन करना है। कैसे करेंगे? बहुत सिंपल, एक वर्टिकल लाइन निकालो, दोनों पॉइंट्स को इंटरसेक्ट करते हुए एक वर्टिकल लाइन निकालो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक वर्टिकल लाइन निकाली, यहाँ पे एक वर्टिकल लाइन निकाली। तो अपने को पता चला कि मार्केट ए में अपन M1 quantity बेचते हैं P1 price पे, और मार्केट बी में अपन M2 बेचते हैं, M2 quantity बेचते हैं P2 price पे। सर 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 सर, इन दोनों के प्राइसेस इक्वल नहीं हुए। बिल्कुल प्राइस इक्वल होने भी नहीं वाले। पढ़ क्या रहे हो तुम? तुम पढ़ रहे हो प्राइस डिस्क्रिमिनेशन। जब दोनों मार्केट्स में प्राइस अलग-अलग है तो प्राइस इक्वल कैसे होगा? आप देख सकते हैं, मैंने आपको बताया भी था कि मार्केट ए में प्राइस इंक्रीज होगा और मार्केट बी में प्राइस डिक्रीज होगा। क्यों? सप्लाई और डिमांड का खेल है बेसिकली। तो मार्केट ए में इलास्टिसिटी कम थी, उधर से तुमने माल उठाया और माल बी में जाके बेचा, उसकी वजह से यहाँ पे प्राइसेस इंक्रीज हो गए। तो अगर आप P2 से यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करते हो तो आपको पता चलता है कि मार्केट ए में अपन ज्यादा प्राइसेस पे बेच रहे हैं, मार्केट बी में अपन थोड़ा कम प्राइसेस में बेच रहे हैं, और इन दोनों को ऐड करके आपका डिमांड और मार्जिनल रेवेन्यू कुछ इस तरह से आता है। और आप बिलीव करो, दोनों मार्केट्स में जब मार्जिनल रेवेन्यू इक्वल होगा, जब तक इक्वल नहीं हो रहा है तब तक ट्रांसफर करते रहो, करते रहो, करते रहो। जब इक्वल हो गया तब आपको मैक्सिमम प्रॉफिट्स मिल गए। बहुत सिंपल, ठीक है, मैक्सिमम प्रॉफिट्स मिल गए, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ओ एम वन ये यहाँ पे क्वांटिटी बेची जा रही है, ओ एम टू यहाँ पे क्वांटिटी बेची जा रही है। जब मैं इन दोनों को हॉरिजॉन्टली ऐड करता हूँ यहाँ पे एक्स एक्सिस पे, तो मेरे को मिलता है ओ एम बेसिकली। ये पूरी क्वांटिटी पूरे टोटल मार्केट में इतना डिमांड है, इतनी क्वांटिटी बेची जा रही है, सिंपल, ठीक है। थोड़ा सा मेरे को लगता है आपको रिवीजन की जरूरत है। वापस से एक बार अभी क्या करते हैं, अभी अपन थ्योरी पढ़ते हैं। जिन जिन बच्चों को अभी क्लियरली समझ गया है वेल एंड गुड, एक बार थ्योरी पढ़ते हैं। ये जो अपन ने डायरेक्ट graphs पे जंप मारा है, अभी धीरे धीरे करके थ्योरी पढ़ते हैं, यहाँ पे जो इंग्लिश में लिखी हुई है थ्योरी, और उसके बाद वापस से graphs को साइमल्टेनियसली समझते हैं। तो सब बने रहो, देखते रहो। क्या है थ्योरी देखो। Equilibrium under price discrimination. Price discriminate हो रहा है बहुत अच्छा, लेकिन अपने को इक्विलिब्रियम चाहिए, मतलब चाहिए, बहुत सिंपल, चाहिए मतलब चाहिए।
अपन भी जिद्दी है, छोड़ते नहीं अपन। प्राइस डिस्क्रिमिनेट करो तुम, लेकिन इक्विलिब्रियम चाहिए। <clears throat> देखते रहिए कौन बनेगा करोड़पति। अच्छा शाइन ब्रेक पे जा रही है, बहुत बढ़िया। वॉशिंग पाउडर निरमा वाली ब्रेक है क्या ये? शाहीन? <laughs> बीच में आता है ना ऋतिक रोशन, वॉशिंग पाउडर निरमा। वो वाली वो वाली एड है ना? <clears throat> लक्स वाली। अच्छा अच्छा बहुत बढ़िया। देखो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपको क्या करना है इक्विलिब्रियम निकालने के लिए? The monopolist has to divide his total market into various sub markets बहुत बढ़िया। वेरियस सब मार्केट्स में अपन, अपने को डिवाइड करना है। अपन ने एग्ज़ाम्पल में कौन से दो सब मार्केट्स लिए हुए बताओ जल्दी मुझे कमेंट्स में, कौन से दो सब मार्केट्स लिए हुए तुमने? कौन से दो सब मार्केट्स लिए हुए बहुत बढ़िया, बहुत सिंपल। ए और मार्केट बी दो सब मार्केट्स लिए हुए जिसके graphs अपन ने अभी भी देखे, sub market A, sub market B. और इन दोनों को ऐड करते हैं तो अपने को पता चलता है टोटल मार्केट, सिंपल। <clears throat> तो यहाँ पे आप देख सकते हैं the total market is divided into two sub market, सिर्फ़ दो ही सब मार्केट रखे हैं सिंप्लिसिटी के लिए। अभी मोनोपोलिस्ट क्या करेगा? The discriminating monopolist will compare the marginal revenue with the marginal cost. हाथ पे टैटू वाली कंडीशन याद करो, मार्जिनल रेवेन्यू और मार्जिनल कॉस्ट को जब तक अपन इक्विलिब्रियम पे नहीं लाते तब तक अपने को बेसिकली मिलता ही नहीं, इक्विलिब्रियम ही नहीं मिलता। दोनों में जब तक इक्वालिटी मैच नहीं होती तब तक अपने को इक्विलिब्रियम नहीं मिलता। तो इसके लिए क्योंकि मार्जिनल रेवेन्यूज तो अलग अलग है, दोनों graphs में अलग अलग है ना मार्जिनल रेवेन्यू, यहाँ पे मार्जिनल रेवेन्यू ए है, यहाँ पे मार्जिनल रेवेन्यू बी है, और तुमने कॉस्ट, तुम्हारा दिमाग बहुत ही ज्यादा चलता, तुमने मार्जिनल कॉस्ट ड्रॉ की है टोटल मार्केट में, भैया इक्विलिब्रियम आएगा कहाँ से? तो तुमने क्या किया, तुमने क्या किया, तुमने एग्रीगेट मार्जिनल रेवेन्यू निकाला। एग्रीगेट मार्जिनल रेवेन्यू कैसे निकाला जाता है? बाय समिंग अप लैटरली, मतलब लैटरल, लैटरल मतलब वर्टिकली आपको मार्जिनल रेवेन्यू कर्व्स को ऐड करना है दोनों को, तो आपको एग्रीगेट मार्जिनल रेवेन्यू मिलता है। तो आपने इन दोनों मार्जिनल रेवेन्यूज को ऐड किया और आपको एग्रीगेट मार्जिनल रेवेन्यू मिल गया। कॉन्ग्रेचुलेशंस, बहुत बढ़िया। यहाँ तक आप पहुँच गए, आपको इक्विलिब्रियम पता चल गया, इंटरसेक्ट जहाँ पे होता है पता चल गया। लेकिन ये टोटल मार्केट का इक्विलिब्रियम है, टोटल मार्केट का इक्विलिब्रियम जान के मैं क्या करूँगा? मेरे को तो मार, मार्केट ए और मार्केट बी में बेचना है, मेरे को मार्केट ए में और मार्केट बी में मैक्सिमम प्रॉफिट कहाँ पे होगा वो पता लगाना है। टोटल मार्केट गया तेल लेने, मेरे को मार्केट ए और बी का बताओ। तो देखो मार्केट ए और मार्केट बी में प्रॉफिट मैक्सिमाइज तब होंगे जब दोनों के मार्जिनल रेवेन्यूज सेम होंगे। They must be equal, same होंगे। अपन ने ऊपर देखा था, यहाँ पे एक पॉइंट आता है, एक लिमिट आता है। Once this limit is reached and once a point is reached when the marginal revenues in two markets become equal, it will no longer be profitable to shift the market, the output from market A to market B. तो तब तक, लेकिन तब तक, तब तक जब तक दोनों मार्जिनल रेवेन्यूज इक्वल नहीं होते तब तक तो ट्रांसफर करते रहना। फिर एक पॉइंट आता है जब आपको इक्वल, इक्वालिटी देखने को मिलती है। और ये इक्वालिटी कैसे बनाते हैं अपन? टोटल मार्केट कर्व से। ध्यान दो, ध्यान दो, टोटल मार्केट कर्व से तुम क्या करते हो, तुम एक डॉटेड लाइन पास करवाते हो जो दोनों मार्केट्स में जो मार्जिनल रेवेन्यू है इनको इंटरसेक्ट करता है, E1 और E2। अभी E1 और E2 आपको इक्विलिब्रियम्स मिल गए मार्केट ए में और मार्केट बी में। अभी इक्विलिब्रियम्स मिल गए, लेकिन अपने को अभी भी प्राइस और आउटपुट का पता नहीं चला। तो आप क्या करते हो, एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करते हो जो इस इक्विलिब्रियम पॉइंट से गुजरती है। तो इक्विलिब्रियम पॉइंट से गुजरने वाली एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करते हो तो आपको पता चलता है प्राइस और आपको पता चलता है आउटपुट। तो ऐसे एस्टेब्लिश किया जाता है equilibrium under price discrimination, under price discrimination.